हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। आज हम लेकर आए हैं समाकलन के अंतर्गत प्रश्नावली सेवन डी का, ठीक है। तो सेवन डी में हमें क्या करना है, ये भी प्रश्नावली सेवन सी की ही जैसी है, ठीक है, यानी कि प्रतिस्थापन मेथड से इसको हमें सॉल्व करनी है, ठीक है। तो चलिए सॉल्व कर लेते हैं। पहला, इसमें टोटल चौबीस प्रश्न दिए हुए हैं, ठीक है। कितने? चौबीस प्रश्न, ये देखिए। तो चौबीस प्रश्न को हम आज सॉल्व करेंगे। तो चलिए सॉल्व कर लेते हैं। और जो लोग अभी चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को ऑन कर दे, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन उन्हें मिलती रहे। तो चलिए देखते हैं। पहला क्वेश्चन हमें दिया हुआ है कि integration sine two x plus pi by two का डी एक्स, ठीक है, यानी इतने का हमें इंटीग्रेशन करना है। तो कैसे होता है, चलिए देखिए। देखिए ये प्रश्न है, इसमें हम थोड़ा एक सूत्र का प्रयोग करेंगे। उस सूत्र क्या है देखिएगा। यहाँ पर लिखेंगे कि जो साइन नाइन्टी प्लस थीटा क्या होता है, ये होता है कॉस थीटा, ठीक है। तो उसी फार्मूले को इसमें अप्लाई करेंगे, उसके बाद हम इसका इंटीग्रेशन कर देंगे। तो साइन ये पाई बाई टू यानी नब्बे अंश, साइन नाइन्टी प्लस थीटा बराबर कॉस टू एक्स हो गया, ठीक है, टू एक्स का डी एक्स। अब इसका हम आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। कॉस टू एक्स का क्या हो जाएगा हमारा, साइन टू एक्स बाई टू, ठीक है, क्योंकि टू एक्स को भी हम टी मानेंगे तो बटे में दो आ जाएगा, ठीक है, और प्लस का सी, ये हमारा आंसर हुआ, ठीक है। चलिए अब इसका हम देख लेते हैं दूसरा, इसमें जो है कि integration x cube into cos x की घात चार का डी एक्स, ठीक है। इसमें देखिए हमें एक ऐसा फलन को इसमें जो है ऐसी चीज़ को जो टी मानना है जिसका हम अवकलन कर दे तो इसमें जो फलन हो वो प्राप्त हो जाए, ठीक है। जैसे ये एक्स की घात चार है, इसका अगर हम अवकलन करें तो हमें चार एक्स क्यूब प्राप्त होगा, ठीक है। यानी वहाँ से हम चार एक्स क्यूब को निकाल सकते हैं, ये जो है दिया हुआ, ठीक है, इसको हम निकाल सकते हैं। देखिएगा क्वेश्चन नंबर दो, इसका integration x cube cos x की घात चार, ठीक है, और डी एक्स, माना एक्स की घात चार बराबर का टी, ठीक है। ये अब इसमें देखिए घात आगे आ जाएगी तो ये चार हो गया, और इसमें से एक घट जाएगा तो हो जाएगा, इसमें घात घट जाएगी तो एक्स क्यूब हो जाएगा, ठीक है। लाइट चली गई थी तो एक्स क्यूब हो गया, बराबर को टी क्या करेंगे इसके सापेक्ष तो d t by d x हो जाएगा। अब यहाँ से देखिए हमें एक्स क्यूब, ये एक्स क्यूब और इस डी एक्स को निकालना है जिससे हम डी टी प्राप्त कर लें, ठीक है। तो ये अगर इसको मल्टीप्लाई में इस तरफ भेज दे तो एक्स क्यूब डी एक्स और इसको इस तरफ ले आए डिवाइड में तो डी टी बाई फोर, ठीक है। यानी कि हम क्या कर सकते हैं, जहाँ पर ये चीज़ लिखा है, ठीक है, वहाँ पर इतना लिख सकते हैं।
इसके स्थान पर हम इतना लिखेंगे तो हमारा हो जाएगा integration वन बाई फोर जो है ये बाहर कर लेंगे, ये कॉस, इसके स्थान पर हमने टी माना है तो ये टी हो गया और ये डी टी, ठीक, ये हो गया। अब कॉस टी का हम इंटीग्रेशन जानते हैं, वो क्या होगा, साइन टी, ठीक है, बाई फोर प्लस का सी, और इसमें और टी के स्थान पर हमने एक्स की घात चार माना था तो हो गया साइन इसकी घात चार बटे चार प्लस का सी, ये हमारा आंसर होगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं अगला प्रश्न, क्वेश्चन नंबर तीन। क्वेश्चन नंबर तीन है कि integration four x plus two into under root x square plus x plus one का डी एक्स, ठीक है, इसका हमें एक्स के सापेक्ष इंटीग्रेशन करना है। देखिए इसमें हमने बताया था प्रतिस्थापन मेथड को प्रयोग करेंगे, तो अगर इसको हम टी मान लें, ठीक है, तो इसका अवकलन करेंगे तो क्या ये हमें प्राप्त होगा। अगर इसका देखिए एक्स स्क्वायर करेंगे तो टू एक्स हो जाएगा, एक्स का करेंगे तो एक हो जाएगा और जीरो कर, एक का करेंगे तो जीरो हो जाएगा। तो यहाँ से हमें ऐसा निकालना है कि टू एक्स प्लस वन मिलेगा, ठीक है। अगर यहाँ से दो हम कॉमन कर ले तो टू एक्स प्लस वन हो जाएगा, ठीक है। तो इसको हम टी मान सकते हैं। तो लिखेंगे इसमें यहाँ से पहले दो कॉमन कर लिए, दो हमने कॉमन कर दिया, तो two x plus one under root x square plus x plus one का डी एक्स, ठीक है, ये हो गया। अब इतने को हम टी मान लेंगे, माना x square plus x plus one बराबर का टी, ठीक है। अब एक्स स्क्वायर का एक्स के साथ इसको हम एक्स के सापेक्ष अवकलन करेंगे, एक्स स्क्वायर का हो जाएगा टू एक्स और एक्स का हो जाएगा वन और इसका हो जाएगा जीरो और टी का हो जाएगा डी टी बटे डी एक्स, ठीक है। और इस डी एक्स को इस तरह ले आ दें, टू एक्स प्लस वन और डी एक्स बराबर का डी टी, ठीक है। यानी कि जहाँ पर ये है और ये है वहाँ पर डी टी लिख सकते हैं। तो हम लिखेंगे इंटीग्रेशन ये दो आके और अंडर रूट इसको हमने टी माना था, टी लिख दिया और ये डी टी, ठीक है, एकदम छोटा सा हो गया है। अब इसका हम आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। अंडर रूट टी का मतलब होता है कि टी की पावर एक बटा दो, ठीक है, का डी टी। अब हम जानते हैं कि इसकी घात में एक जोड़ देंगे और वही घात सेम नीचे लिख देंगे, ठीक है, जोड़ने के बाद, ठीक। तो ये हो जाएगा हमारे यहाँ पर देखिए दो टी की घात, अब इंटीग्रेशन कर रहे हैं तो इंटीग्रेशन का चिन्ह हट जाएगा, एक बटा दो प्लस वन और बटे में एक बटा दो प्लस वन, ठीक है। ये हो जाएगा हमारा दो कम दो और एक तीन, तीन बटा दो और ये भी तीन बटा दो, तो हो जाएगा दो टी की पावर तीन बटा दो बटे का तीन बटा दो, ठीक है। अब ये जो ये तीसरा बटा दो ये ऊपर चला जाएगा तो हो जाएगा दो गुणे दो बटे तीन टी की पावर तीन बटा दो, तो ये हो जाएगा हमारा चार बटे तीन टी की पावर तीन बटा दो, ठीक, ये हो जाएगा।
अब यहाँ पर t की हम वैल्यू रख देंगे, क्या है ये, ठीक है। तो इसको हम लिख लेंगे, यहीं पर देख लीजिए, तो इसको लिखेंगे x square plus x plus one की पावर तीन बटा दो और ये चार बटा तीन, ये चार ये और ये तीन, ठीक है, ये हमारा और प्लस का ये सी, ठीक है, ये हमारा आंसर हुआ, ठीक है, इतना तो क्लियर हुआ। तो चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर चार की ओर, ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर चार दिया हुआ, ठीक है, n x power n minus one cos x की पावर एन का डी एक्स, ठीक है, इसका समाकलन करना है। देखिए इसमें भी वही सब्स्टिट्यूशन मेथड लगेगा, ठीक है। एक्स की पावर एन को अगर हम टी माने तो इसका समाकलन वो अवकलन ये प्राप्त होगा, ठीक है। तो, तो आसानी से इसका कर सकते हैं। तो माना एक्स की पावर एन बराबर का टी, ठीक है, तो ये घात आ गया जी और घात से घट गया, ठीक है, बराबर का टी का डी टी बटे डी एक्स, इस डी एक्स डी एक्स इस तरफ भेजेंगे right hand left hand side में, तो एन एक्स की पावर एन माइनस वन को डी एक्स बराबर का डी टी, ठीक है, यानी कि जहाँ पर ये है और ये है वहाँ पर हम डी टी लिख सकते हैं। तो हमारा हो जाएगा कॉस और ये टी का डी टी, कॉस टी का क्या हो जाएगा sine t, sine t plus का सी। अब टी के स्थान पर सिर्फ इसको लिख देंगे हम, साइन एक्स की पावर एन प्लस का सी, ठीक है, ये हमारा आंसर हुआ, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर हम चार पाँच की ओर चलते हैं। पाँच क्या दिया हुआ है कि integration one upon x log x, ठीक है, की पावर एन सॉरी एम है, ठीक है, एम का डी एक्स, ये हमें करना है। अब देखिए अगर यहाँ पर हम लॉग एक्स को हम टी मान ले तो हमें वन बाई एक्स प्राप्त हो सक हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसा हमें फलन मानना है जिससे हमें उसका अवकल गुणांक प्राप्त हो जाए, ठीक है। माना लॉग एक्स बराबर का टी, ठीक है, तो इसका इन अवकलन क्या होगा वन बाई एक्स, ठीक है, और टी क्या हो जाएगा डी टी बटे डी एक्स। तो यहाँ से डी एक्स इस तरफ आएंगे तो डी एक्स बाई एक्स बराबर का डी टी, ठीक है। तो ये देखिए ये मल्टीप्लाई में डी डी एक्स है और ये वन बाई बटे में एक्स, ठीक है, तो इसके स्थान पर डी टी लिख सकते हैं। तो हमारा हो जाएगा integration वन बाई टी की पावर एम और ये डी टी, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा इंटीग्रेशन, इसको ऊपर ले जाए ले जाएंगे टी की पावर माइनस एम का डी टी, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, घात में एक जोड़ेंगे और वही घात को सीधा नीचे लिख देंगे, ठीक है।
तो इसका समाकलन हो जाएगा टी की power minus one minus plus one बटे का minus one plus one plus का सी, ये समाकलन, ठीक है। इसको हम ऐसे लिखेंगे टी की पावर वन माइनस एम बटे वन माइनस एम प्लस का सी, ठीक है। अगर यहाँ से टी की वैल्यू रख दें लॉग एक्स तो हो जाएगा हमारा एक बटा वन माइनस एम इंटू का लॉग एक्स की power one minus m plus का सी, ठीक है। ये हमारा आंसर होगा। तो आशा करता हूँ ये सवाल भी आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर छः, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर छः क्या दिया हुआ है कि integration x upon under root one minus x की घात चार का डी एक्स, ठीक है, ये करना है। देखिए इसको हम क्या लिख सकते हैं, पहले इस सवाल को हम बना लेते हैं। X upon under root one minus x इसको एक्स की घात चार को लिख सकते हैं एक्स स्क्वायर का स्क्वायर, ठीक है। अब देखिए एक्स स्क्वायर को अगर हम टी मानेंगे तो ये क्या हो जाएगी, हमें इसमें एक्स प्राप्त हो जाएगा, टू एक्स होगा, ठीक है। एक्स स्क्वायर का अगर अवकलन करेंगे तो टू एक्स हो जाएगा, तो वहाँ से एक्स निकाल सकते हैं, ठीक है। और डी एक्स ये है तो वही मानेंगे, माना एक्स स्क्वायर बराबर का टी, ठीक है। तो इसका हो जाए एक्स स्क्वायर का हो जाएगा टू एक्स, ठीक है, और टी का हो जाएगा डी टी बटे डी एक्स, चूँकि एक्स के सापेक्ष कर रहे हैं। तो यहाँ से अगर हम एक्स डी एक्स निकालें तो हमारा हो जाएगा डी टी बटे टू, ठीक है, यानी कि ये एक्स हो गया और ये डी एक्स हो गया, ठीक है। इसके स्थान पर इसको लिख सकते हैं, तो हम लिखेंगे आगे एक बटा दो ये, ठीक है, ये वाला, और integration का चिन्ह लगाएंगे और फिर ऊपर का हम डी टी लिखेंगे और नीचे under root one minus x square के स्थान पर टी माना तो टी स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। अब ये फार्मूला किसका बन रहा है, ठीक है, integration हमने पढ़ा था, integration d x upon under root one minus x square बराबर sine square sine inverse x, ठीक है। ये तो ये बन गया फार्मूला उसी का, तो इसको हम लिखेंगे साइन इनवर्स टी, ठीक है। तो हमारा हो जाएगा साइन इनवर्स टी बटे दो, ठीक है, वो वाला प्लस का सी। तो अब यहाँ से टी की वैल्यू रख देंगे, वैल्यू क्या थी एक्स स्क्वायर, तो हमारा हो जाएगा sine inverse x square by two plus का सी, ये हमारा आंसर हुआ, ठीक है। अब चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सात, ठीक है। सात क्या दिया हुआ है देखिएगा कि integration x upon one plus x की घात चार का डी एक्स, ये भी सवाल सेम उसी तरह है, ठीक है। इसको भी हम लिखेंगे integration x upon one plus x की घात चार को एक्स स्क्वायर का स्क्वायर, ठीक है, को डी एक्स। अब इसमें हम क्या करेंगे, माना एक्स स्क्वायर बराबर का टी, तो एक्स इसका हो जाएगा वहाँ अवकलन टू एक्स हो जाएगा, टी का हो जाएगा डी टी बटे डी एक्स, एक्स के सापेक्ष कर रहे हैं अवकलन, ठीक है। तो यहाँ से अगर हम एक्स डी एक्स निकालें तो डी टी बटे टू हो जाएगा, तो रख देंगे इसी को हम, वन बाई टू बाहर कर लिया और ये डी टी हो गया, ठीक है। इतने के स्थान पर हमने डी टी लिख दिया, बटे में वन प्लस टी का स्क्वायर। अब ये किसका फार्मूला है, हम जानते हैं कि integration डी एक्स बटे वन प्लस एक्स स्क्वायर बराबर होता है टेन इनवर्स एक्स, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा वन बटे टी के फॉर्म में है तो हमारा हो जाएगा टेन इनवर्स टी प्लस का सी, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, टी की वहाँ पर वैल्यू रख देंगे, ठीक है, एक बटा दो टेन इनवर्स टी के बराबर हमने माना एक्स स्क्वायर प्लस का सी, ये हमारा आंसर हुआ, ठीक है। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर आठ की ओर। क्वेश्चन नंबर आठ दिया हुआ है integration एक्स का डी एक्स बटे under root one plus x square, ठीक है, ये है, ठीक है। देखिए हम क्या करेंगे, इसको हम इतने को टी मानेंगे, वन प्लस एक्स स्क्वायर को टी मानेंगे, ठीक है। तो एक को करेंगे अवकलन तो जीरो हो जाएगा और एक्स स्क्वायर करेंगे तो टू एक्स हो जाएगा, वहाँ से एक्स डी एक्स निकाल सकते हैं। तो लेंगे माना वन प्लस एक्स स्क्वायर बराबर का टी, तो एक का जीरो और एक्स स्क्वायर का टू एक्स हो जाएगा और टी का डी टी बटे डी एक्स हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से अगर हम एक्स डी एक्स निकालें तो हमारा हो जाएगा डी टी बटे दो, ठीक है। ये तो लिखेंगे इसको हम integration वन बाई टू बाहर कर लिया डी टी और ये हो जाएगा अंडर रूट टी, ठीक है। तो इसको क्या लिख सकते हैं हम, एक बटा दो integration और टी का मतलब अंडर रूट टी का मतलब होता है टी की पावर एक बटा दो, ठीक है। तो वन बाई टी की पावर एक बटा दो का डी टी, और ये ऊपर जाएगा तो माइनस में हो जाएगा, तो one by two integration T की पावर माइनस एक बटा दो, ठीक है। अब इसका हम टी के सापेक्ष समाकलन कर देंगे, ठीक है। तो हमारा हो जाएगा एक बटा दो टी की पावर माइनस एक बटा दो प्लस वन, एक जोड़ देंगे, वही घात सेम नीचे माइनस के एक बटा दो प्लस वन बराबर हो जाएगा हमारा एक बटा दो, ये दो कम दो और दो से एक चला जाएगा एक बटा दो, टी की पावर एक बटा दो और नीचे में एक बटा दो, ठीक है, प्लस का सी। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं एक बटा दो, ये ठीक है, एक ये दो जो तीसरा बटा है ऊपर चला जाएगा दो बटे एक, ठीक है, ये कर सकते हैं इसको, और टी की पावर एक बटा दो, दो से दो कैंसिल, तो इसको लिख सकते हैं टी की पावर एक बटा दो। तो इसको हमने ये क्या है, ये इसको तो अंडर रूट टी ही लिखा था ना, तो इसको लिख सकते हैं अंडर रूट टी प्लस का सी, ठीक है। अब टी की वैल्यू क्या है, वन प्लस एक्स स्क्वायर, तो यहाँ से लिख सकते हैं under root one plus x square plus c, ये हमारा आंसर होगा, ठीक है।
तो चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर नौ की ओर। देखिए क्वेश्चन नंबर नौ दिया हुआ कि integration एक्स क्यूब बटे two plus three x cube की पावर क्यूब का डी एक्स, ठीक है, ये है। देखिए यहाँ पर अगर हम हम सॉरी ऊपर में एक्स स्क्वायर है, ठीक है, ये अगर यहाँ पर क्या करें इसको हम टी मान ले पूरे को, तो दो का जीरो हो जाएगा, तीन कांस्टेंट तीन बाहर होगा एक्स, और फिर ये एक्स क्यूब का करेंगे तो थ्री एक्स स्क्वायर आएगा, तो यहाँ से एक्स स्क्वायर का डी एक्स निकाल सकते हैं, ठीक है। चलिए लगाते हैं, माना two plus three x cube बराबर का टी, ठीक है, तो दो का हो जाएगा जीरो और ये घात आगे आ जाएगी तीन गुणे तीन और घात से घट जाएगी तो एक्स की घात दो और टी का हो जाएगा डी टी बटे डी एक्स, ठीक है, ये हो जाएगा। तो यहाँ से हमें तो एक्स एक्स स्क्वायर का डी एक्स निकालना है, तो ये एक्स स्क्वायर ये है और इसको मल्टीप्लाई में दिया डी एक्स ये हो गया। तो यहाँ से और ये जो तीन रख का नौ ये मल्टीप्लाई में राइट हैंड साइड में आएगा तो डिवाइड डिवाइड में हो जाएगा, ठीक है, डी टी बटे नौ। तो यहाँ से लिख ले सकते हैं integration वन बाई नाइन और ये डी टी बटे टी की पावर तीन, ठीक है, ये हो गया। और इसको ले सकते हैं one by nine integration t की पावर माइनस का थ्री, ठीक है, का डी टी। अब इसमें घात एक जोड़ देंगे और वही घात से हम नीचे, ठीक है, तो वन बाई नाइन टी की power minus three plus one बटे minus three plus one plus का सी, तो इसको ले सकते हैं वन बाई नाइन टी की पावर माइनस टू और ये माइनस टू प्लस का सी, तो ये हो जाएगा हमारा माइनस का एक बटा अट्ठारह टी की पावर माइनस दो। इसको ले सकते हैं हम माइनस का एक बटा अट्ठारह टी स्क्वायर, ठीक है, नीचे लाएंगे धनात्मक हो जाएगा प्लस का सी, ठीक है। तो यहाँ से अगर हम टी की वैल्यू रखें, टी बराबर हमने माना था two plus three x cube, ठीक है, तो हो जाएगा माइनस का वन बाई अट्ठारह टू प्लस तीन एक्स क्यूब, ठीक है, का स्क्वायर प्लस का सी, ये हमारा आंसर हुआ, ठीक है। तो चलिए देखते हैं अब हम क्वेश्चन नंबर दस, ठीक है, क्वेश्चन नंबर दस क्या है, ध्यान से देखिएगा। दिया हुआ है कि integration यक्स का डी एक्स बटे under root x plus four का डी एक्स, ठीक है, ये दिया हुआ है। अब इसमें देखिएगा क्या करते हैं, ठीक है, अगर हम x plus four को हम क्या करें, टी माने, ठीक है, क्या करें, टी माने, तो भी लग जाएगा, ठीक है। अगर हम ऊपर क्या करें, चार जोड़ दें और चार घटा दें तो भी लग जाएगा। तो चलिए इसको हम टी मान लेते हैं, एक्स प्लस फोर बराबर का टी, ठीक है। तो यहाँ से अगर x की वैल्यू निकालें तो x बराबर हो जाएगा हमारा टी माइनस फोर, ठीक है। ये अगर इसका हम अवकलन कर देंगे इसका, तो x का हो जाएगा हमारा एक और चार का हो जाएगा जीरो, ठीक है, और t का हो जाएगा डी टी बटे डी एक्स। तो यहाँ पर आ जाएगा डी एक्स बराबर डी टी, ठीक है। जहाँ डी एक्स है वहाँ पर हम डी टी लिख सकते हैं। तो लिखेंगे integration, x के स्थान पर लिखेंगे t minus four, t minus four बटे अंडर रूट टी का डी टी, ये हो गया, ठीक है। अब क्या करेंगे, इतने को हम अलग कर देंगे और इतने को अलग कर देंगे, तो हमारा हो जाएगा integration टी की power under root t minus का इसको डी टी, ठीक है, integration four upon under root t का डी टी, ठीक है, ये हो जाएगा। अब देखिए इसको टी को क्या लिख सकते हैं, अंडर रूट टी का स्क्वायर, ठीक है। तो वहाँ से एक हम अंडर रूट टी कैंसिल कर देंगे, तो इससे हमारा हो जाएगा integration, ध्यान से देखिएगा, अंडर रूट टी का स्क्वायर बटे under root t minus d t, ठीक, माइनस का ये कांस्टेंट चार बाहर कर लिए तो वन बटे अंडर रूट टी का डी टी, ठीक है, ये हो जाएगा। इससे ये कैंसिल हो गया, तो हमारा हो जाएगा integration अंडर रूट टी का डी टी, ठीक, ये और माइनस में ये हो जाएगा, इसका हमने करके बताया था कि नीचे भी जो होता है तो ये हो जाएगा two root two root under root t, ठीक है। तो चार गुणे टू रूट टी प्लस का सी, ठीक है, इसका integration कर देंगे अब, ये हुआ, ठीक है। अब देखिए तो इसका करेंगे तो हम integration टी की पावर एक बटा दो लिखेंगे, ठीक है, का डी टी माइनस के चार दून आठ अंडर रूट टी प्लस का सी, इसको लिखेंगे टी की पावर एक बटा दो plus one, one by two plus one minus का चार अंडर रूट आठ, सॉरी आठ अंडर रूट टी प्लस का सी, ठीक है। तो यहाँ से अगर दो कम दो तीन, ठीक है, तीन बटा दो हो जाएगा, टी की पावर तीन बटा दो बटे तीन बटा दो माइनस का आठ under root t plus c, ठीक है। इसको ऊपर ले जाएंगे तो दो बटे तीन टी की पावर तीन बटे दो माइनस का आठ अंडर रूट टी प्लस का सी, ठीक है। अब टी की वैल्यू रख देंगे, टी की, की वैल्यू क्या है, एक्स प्लस फोर, दो बटे तीन टी की सॉरी एक्स प्लस फोर की पावर तीन बटा दो माइनस का आठ under root x plus four plus का सी, ठीक है। ये हमारा आंसर हुआ। अगर इसी का हम अवकलन कर दे तो हमें जो integration करने को दिया था वो प्राप्त हो जाएगा, ठीक है।
तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह। ग्यारह क्या दिया हुआ है कि integration x की पावर m minus one बटे under root one minus x की पावर m का डी एक्स, ठीक है। इसको तो आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। इसको क्या करेंगे, इतने को हम टी मानेंगे तो जिससे हमें प्राप्त हो जाए, माना वन माइनस एक्स की पावर m बराबर का टी, तो ये हो जाएगा हमारा एक का हो जाएगा जीरो, ये हो जाएगा घात आगे आ जाएगी तो एम एक्स की पावर m minus one बराबर का टी का डी टी बटे डी एक्स। तो यहाँ से हम निकालेंगे एम एक्स की पावर m minus one, ठीक है। तो एक्स की पावर m minus one बराबर हमारा हो जाएगा डी टी बटे एम माइनस, ठीक है, ये और ये डी एक्स इधर आ जाएगा, ठीक है। तो इसने के स्थान पर हम इतन इसको लिख सकते हैं, ठीक है। तो लिखेंगे integration माइनस का वन अपॉन एम और ये डी टी बटे अंडर रूट टी, तो इसको लिख सकते हैं माइनस का one by m two under root t plus का सी, और टी की वैल्यू क्या है, ये है, ठीक है। तो माइनस का two under root one minus x की पावर m बटे एम प्लस का सी, ये हमारा आंसर हुआ, ठीक है ये। तो चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन हम, क्वेश्चन नंबर बारह। बारह क्या दिया हुआ है, देखिएगा, बारह दिया हुआ है कि integration टू एक्स क्यूब बटे वन प्लस एक्स की घात आठ का डी एक्स, ठीक है। इसको क्या करेंगे, देखिएगा, इसको हम लिखेंगे integration टू एक्स क्यूब और बटे चार प्लस इसको लिख सकते हैं एक्स की घात चार का स्क्वायर, ठीक है। अब क्या करेंगे हम इतने को टी मानेंगे, ठीक है, कितनों को, एक्स की घात चार को, ठीक है। देखिएगा इसको हम लिखेंगे माना इसकी घात चार बराबर का टी, तो ये हो जाएगा हमारा चार एक्स क्यूब बराबर का डी टी बटे डी एक्स, ठीक है, ये हो जाएगा। अब यहाँ से हम इसको लिख सकते हैं दो गुणे दो, ठीक है। तो यहाँ से दो बाहर कर लेंगे एक, तो हमारा हो जाएगा टू एक्स क्यूब बराबर का इंटू डी एक्स बराबर का डी टी बटे टू, ठीक है, ये हो जाएगा। तो यहाँ यानी कि जहाँ पर ये लिखा है ये इतने इतना, वहाँ पर हम इतना लिखेंगे, ठीक है। तो हमारा हो जाएगा integration वन बाई टू बाहर कर लिया, ये डी टी बटे चार प्लस टी स्क्वायर, ठीक है। अब आगे देखिएगा, अब देखिए इसको यहाँ पर हम फार्मूला एक लगाएंगे, चूँकि हम जानते हैं कि integration d x upon a square plus का एक्स स्क्वायर ये क्या हो जाएगा one by a tan inverse x by a, ठीक है, ये फार्मूला। तो ये उसी में फॉर्म में तो है, तो ये दो का दो का स्क्वायर प्लस का टी स्क्वायर, तो इसको लिखेंगे one by two integration d t बटे दो इस दो का स्क्वायर प्लस का टी स्क्वायर, ठीक है। तो ये हमारा हो जाएगा वन बाई टू ये और वन बाई ए है तो ए के स्थान पर ये है, ठीक है, तो दो गुणे दो, और टेन इनवर्स एक्स इसके स्थान पर ये है तो एक्स लिख दिया हमने, ए ठीक है रहा तो ए के स्थान पर दो है तो दो लिख दिया हमने, प्लस का सी, ठीक है। तो यहाँ से हमारा क्या हो जाएगा एक बटा चार tan inverse x by two plus का सी, ये हमारा आंसर हुआ, ठीक है। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर हम तेरह। एक चीज़ देखिए यहाँ पर थोड़ी सी मिस्टेक हुई, क्या मिस्टेक, यहाँ पर टी के फॉर्म में था तो यहाँ तो टी के फॉर्म में होगा, ठीक है, ये टी और टी के बराबर हमने माना एक्स की घात चार बराबर टी माना तो यहाँ पे लिखेंगे एक्स की घात चार, ठीक है, बस सारा सही है। तो अब चलिए हम देखते हैं तेरह, तेरह दिया हुआ है कि इंटीग्रेशन एक्स क्यूब का डी एक्स बटे का चार बट माइनस एक्स की घात चार की पावर दो, ठीक है, ये दिया हुआ है। तो इसमें क्या करेंगे, इसमें भी हम सब्सटीट्यूशन मेथड लगाएंगे, चार माइनस एक्स की घात चार को हम टी मानेंगे, ठीक है, माना चार माइनस एक्स की घात चार बराबर का टी, तो चार का हो जाएगा जीरो, इसकी घात चार है तो चार आगे आ जाएगा, इसकी घात ये में से एक चला जाएगा तो तीन, टी का हो जाएगा डी टी बट्टे डी एक्स। तो यहाँ से निकाले अगर हम एक्स क्यूब डी एक्स, ठीक है, तो ये हो जाएगा माइनस का डी टी बट्टे चार, ठीक है, ये तो लिखेंगे हम इंटीग्रेशन माइनस का वन बाई फोर लिख लेंगे आगे और डी टी ए और under root, sorry under root में नहीं है, ये टी स्क्वायर सिर्फ, ठीक है। तो ये अगर ऊपर जाएगा तो एक घात घट जाएगी, ठीक है, तो हमारा हो जाएगा <coughs> माइनस के एक बटा चार इंटीग्रेशन टी की पावर माइनस दो का डी टी, ठीक है। तो इसको हम लिखेंगे माइनस के एक बटा चार टी की पावर माइनस दो प्लस वन माइनस दो प्लस वन प्लस का सी, तो ये हो जाएगा हमारा एक बटा चार टी की पावर माइनस वन और बट्टे का माइनस एक, ठीक है, ये से कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ से हमारा हो जाएगा प्लस का सी, एक बटा चार टी, ये घात नीचे आएगी तो प्लस में हो जाएगा, प्लस का सी। तो यहाँ से लिखेंगे एक बटा चार और टी की वैल्यू क्या लिखेंगे, चार माइनस एस की घात चार प्लस का सी, ये हमारा आंसर है, ठीक है। अब चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर हम चौदह की ओर। देखिए क्वेश्चन नंबर चौदह ये दिया हुआ कि integration इसकी पावर माइनस एक बटा दो cosec square under root x का डी एक्स, ठीक है। तो इसको क्या करेंगे, देखिए इसमें भी सब्स्टिट्यूशन मेथड लगेगा। इसको लिख सकते हैं, पावर नीचे आएगी तो एक बटा एस की पावर एक बटा दो, ये cosec square under root x का डी एक्स, ठीक है। इसको और सॉल्व करें तो इसको लिख सकते हैं एक बटा अंडर रूट एक्स, ठीक है, ये cosec square under root x का डी एक्स, ठीक है। ये अब देखिए यहाँ पर इसको अंडर रूट एक्स बराबर हम टी लेंगे, ठीक है, माना अंडर रूट एक्स बराबर का टी, तो इसका क्या हो जाएगा एक बटा टू अंडर रूट एक्स और टी का हो जाएगा डी टी बटे डी एक्स, ठीक है। ये टू मल्टी जो डिवाइड में इस तरफ जाए मल्टीप्लाई में हो जाएगा, तो डी एक्स और इसको इस तरफ भेजेंगे, डी एक्स बटे अंडर रूट एक्स बराबर टू का डी टी, ठीक है, ये हो जाएगा। यानी कि अब जहाँ पर ये ये है, ये और ये, ठीक है, वहाँ पर टू डी टी ले सकते हैं। तो लिखेंगे integration टू आगे लगा दिया हमने, और ये कॉसेक स्क्वायर टी का डी टी, ठीक है। अब कॉसेक स्क्वायर टी को हम क्या लिख सकते हैं, integration होता है माइनस कॉट टी, ठीक है, तो टू माइनस आगे लगा दिया कॉट टी प्लस का सी, तो ये हो जाएगा माइनस टू कॉट टी की टी की वैल्यू क्या है अंडर रूट एक्स प्लस का सी, ये हमारा माइनस का two cot under root x plus t, ये हुआ, ठीक है। तो चलिए देखते हैं आगे हम क्वेश्चन नंबर पंद्रह। पंद्रह क्या दिया हुआ है, दिया है कि integration cot x log sine x का डी एक्स, ठीक है। ये तो अब क्या करेंगे इसमें हम, अगर इसको हम टी माने तो ये हमें प्राप्त प्राप्त हो सकता है, ठीक है। माना लॉग साइन एक्स बराबर का टी, तो जानते हैं कि डी डी बटे d x of log x का होता है वन बाई एक्स, तो यहाँ पर हो जाएगा वन बटे साइन एक्स, ठीक है, और साइन एक्स का करेंगे तो कॉस एक्स हो जाएगा, और फिर टी का हो जाएगा डी टी बटे डी एक्स, तो कॉस पाँच साइन बराबर कॉट हो सक हो जाएगा, ठीक है, कॉट एक्स, और ये डी एक्स इस तरफ आ जाएगा तो डी टी हो जाएगा, यानी कि जहाँ पर ये है यहाँ पर हम डी टी लिख सकते हैं। तो लिखेंगे integration कॉट एक्स और डी एक्स के स्थान पर d t log सॉरी इसके स्थान पर हमने टी माना था तो टी का डी टी, ठीक है। अब इसमें घात मान लेते एक है तो इसमें एक जुड़ जाएगा, एक घट जाएगा, और एक जुड़ जाएगा वही घात नीचे, ठीक है। तो हो जाएगा हमारा t square by two plus का सी। तो यहाँ से लिखेंगे हम टी की value log sine x square by two plus का सी, ये हमारा आंसर हुआ, ठीक है।